Hello friends, welcome to my YouTube channel D S Gyan Drishti. आज का जो हमारा वीडियो है वो आधारित है बिहार पुलिस दो हज़ार चौबीस स्पेशल, और इस वीडियो में हम लोग जानेंगे समान अध्ययन विशेषांक। इस वीडियो में जानेंगे समान अध्ययन के बीस प्लस मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन और उसके आंसर। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है यह वीडियो, खासकर बिहार परीक्षा की <clears throat> तैयारी कर रहे हैं स्टूडेंट्स के लिए मस्ट इंपॉर्टेंट वीडियो है। तो स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। वीडियो को आप अंत तक देखिए, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर ले। तो पहला प्रश्न है कि राष्ट्रपति बनने के लिए न्यूनतम आयु सीमा होनी चाहिए। मतलब राष्ट्रपति भारत का सबसे बड़ा पद होता है, तो राष्ट्रपति बनने के लिए न्यूनतम आयु सीमा होनी चाहिए। ऑप्शन ए बीस वर्ष, ऑप्शन बी पच्चीस वर्ष, ऑप्शन सी तीस वर्ष और ऑप्शन डी पैंतीस वर्ष। तो प्रश्न संख्या एक का जो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी हो जाएगा। भारत का राष्ट्रपति बनने के लिए न्यूनतम आयु सीमा पैंतीस वर्ष निर्धारित है। जो भारत के वर्तमान राष्ट्रपति हैं वो श्रीमती द्रौपदी मुर्मू हैं। प्रश्न संख्या दो है कि बिहार में पंचायत स्तर पर महिलाओं को आरक्षण कब दिया गया? बिहार में पंचायत स्तर पर महिलाओं को आरक्षण कब दिया गया? ऑप्शन ए दो हज़ार चार में, ऑप्शन बी दो हज़ार पाँच में, ऑप्शन सी दो हज़ार छः में और ऑप्शन डी दो हज़ार सात में। तो प्रश्न संख्या दो, बिहार में पंचायत स्तर पर महिलाओं को पचास परसेंट आरक्षण जो दिया गया वो दो हज़ार छः में दिया गया। प्रश्न संख्या दो का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी दो हज़ार छः। प्रश्न संख्या तीन है, बक्सर का युद्ध किस वर्ष हुआ था? बक्सर का युद्ध किस वर्ष हुआ था? ऑप्शन ए सत्रह सौ चौंसठ में, ऑप्शन बी अठारह सौ चौंसठ में, ऑप्शन सी उन्नीस सौ चौंसठ में और ऑप्शन डी सत्रह सौ अड़सठ में। तो प्रश्न संख्या तीन का सही जवाब हो जाएगा बक्सर का जो युद्ध हुआ था वो सत्रह सौ चौंसठ में हुआ था। प्रश्न संख्या तीन का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए। प्रश्न संख्या चार है कि गोवा को पुर्तगालियों से किस वर्ष मुक्त कराया गया था? ऑप्शन से उन्नीस सौ चौंसठ में, ऑप्शन बी उन्नीस सौ इकसठ में, ऑप्शन सी उन्नीस सौ उनहत्तर में और ऑप्शन डी उन्नीस सौ अड़सठ में। तो प्रश्न संख्या चार काफ़ी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है कि गोवा को पुर्तगालियों से किस वर्ष मुक्त कराया गया था? तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी उन्नीस सौ इकसठ में। प्रश्न संख्या पाँच है कि भारत विश्व प्रथम विश्व युद्ध में कितने देशों ने भाग लिया था? प्रथम विश्व युद्ध में कितने देशों ने भाग लिया था? ऑप्शन ए सत्ताईस, ऑप्शन ए सैंतीस, ऑप्शन बी पच्चीस, ऑप्शन सी तीस और ऑप्शन डी पैंतीस। तो प्रश्न संख्या पाँच का जो सही जवाब हो जाएगा प्रथम विश्व युद्ध जो उन्नीस सौ चौदह से उन्नीस सौ अठारह के बीच हुआ था, इसमें कुल सैंतीस देश सैंतीस देशों ने भाग लिया था, थर्टी सेवन कंट्रीज। प्रश्न संख्या पाँच का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए सैंतीस।
प्रश्न संख्या छः है कि उड़ीसा के शोक के नाम से किस नदी को जाना जाता है? उड़ीसा के शोक के नाम से किस नदी को जाना जाता है? ऑप्शन ए गंडक को, ऑप्शन बी गंगा नदी को, ऑप्शन सी महानदी को और ऑप्शन डी यमुना नदी को। <clears throat> तो प्रश्न संख्या जो छः है, उड़ीसा के शोक के नाम से महानदी को जाना जाता है, जबकि बिहार की जो शोक है वो कोसी नदी है। <clears throat> प्रश्न संख्या सात है, झंडा दिवस के रूप में झंडा दिवस के रूप में कब मनाया जाता है? मतलब झंडा दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शन ए बीस जुलाई को, ऑप्शन बी पच्चीस जुलाई को, ऑप्शन सी तीस जुलाई को और ऑप्शन डी बाईस जुलाई को। तो प्रश्न संख्या सात का जो सही जवाब हो जाएगा, झंडा दिवस जो मनाया जाता है वो बाईस जुलाई को मनाया जाता है। तो प्रश्न संख्या सात का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी बाईस जुलाई। प्रश्न संख्या आठ है कि भारत में डाक जीवन बीमा योजना कब प्रारंभ की गई थी? ऑप्शन ए सत्रह सौ चौंसठ में, ऑप्शन बी अठारह सौ चौरासी में, ऑप्शन सी सत्रह सौ उन्नीस सौ चौंसठ में और ऑप्शन डी सत्रह सौ अड़सठ में। तो प्रश्न संख्या आठ, भारत में डाक जीवन बीमा योजना अठारह सौ चौरासी में शुरू हुई थी। तो प्रश्न संख्या आठ का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी अठारह सौ चौरासी। प्रश्न संख्या नौ है कि बैंकों का राष्ट्रीयकरण दिवस के रूप में कब मनाया जाता है? मतलब बैंकों में राष्ट्रीयकरण दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शन ए बीस जुलाई को, ऑप्शन बी उन्नीस जुलाई को, ऑप्शन सी तीस जुलाई को और ऑप्शन डी बाईस जुलाई को। तो प्रश्न संख्या नौ, बैंकों का राष्ट्रीयकरण दिवस के रूप में उन्नीस जुलाई को बैंकों में राष्ट्रीयकरण दिवस मनाया जाता है। उन्नीस जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर को बैंकों का राष्ट्रीयकरण हुआ था। इस समय भारत की जो प्रधानमंत्री थी इंदिरा गांधी थी। प्रश्न संख्या दस है कि सबसे पहले वित्त आयोग का गठन किस वर्ष हुआ था? सबसे पहले वित्त आयोग का गठन किस वर्ष हुआ था? ऑप्शन ए उन्नीस सौ चौंसठ में, ऑप्शन बी उन्नीस सौ इक्यावन में, ऑप्शन सी उन्नीस सौ उनचास में और ऑप्शन डी उन्नीस सौ अड़तालीस में। तो प्रश्न संख्या जो दस है, सबसे पहले वित्त आयोग का जो गठन हुआ था वो उन्नीस सौ इक्यावन में हुआ था। प्रश्न संख्या दस का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी उन्नीस सौ इक्यावन। प्रश्न संख्या ग्यारह है कि हल्दी घाटी युद्ध हल्दी घाटी का युद्ध किस वर्ष हुआ था? हल्दी घाटी का युद्ध किस वर्ष हुआ था? ऑप्शन ए पंद्रह सौ छिहत्तर में, ऑप्शन बी अठारह सौ चौरासी में, ऑप्शन सी उन्नीस सौ चौंसठ में और ऑप्शन डी सत्रह सौ अड़सठ में। तो प्रश्न संख्या ग्यारह, हल्दी घाटी का जो युद्ध हुआ था वो ऑप्शन ए पंद्रह सौ छिहत्तर में लड़ा गया था हल्दी घाटी का युद्ध। ऑप्शन ए हो जाएगा प्रश्न संख्या ग्यारह का।
प्रश्न संख्या बारह है कि भारतीय रेल का राष्ट्रीयकरण किस वर्ष किया गया? भारतीय रेल का राष्ट्रीयकरण किस वर्ष किया गया? ऑप्शन ए उन्नीस सौ पचास में, ऑप्शन बी उन्नीस सौ इक्यावन में, ऑप्शन सी उन्नीस सौ उनचास में और ऑप्शन डी उन्नीस सौ अड़तालीस में। तो प्रश्न संख्या जो बारह है, भारत भारतीय रेल का जो राष्ट्रीयकरण किया गया वो उन्नीस सौ पचास में किया गया। प्रश्न संख्या बारह का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए उन्नीस सौ पचास। प्रश्न संख्या तेरह है कि इंदिरा गांधी नहर कौन सी नदी पर स्थित है? इंदिरा गांधी नहर कौन सी नदी पर स्थित है? ऑप्शन ए गंडक नदी पे, ऑप्शन बी गंगा नदी पे, ऑप्शन सी महानदी पे और ऑप्शन डी सतलज नदी पर। तो प्रश्न संख्या जो तेरह है, इंदिरा नहर जो स्थित है भारत की सबसे बड़ी नहर है इंदिरा नहर ही, ये सतलज नदी पर स्थित है। तो प्रश्न संख्या तेरह का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी सतलज नदी। प्रश्न संख्या चौदह है कि गीतांजलि के लेखक कौन है? गीतांजलि के लेखक कौन है? Option C Kalidas, option B Jaishankar Prasad, option C Surdas और ऑप्शन डी रविंद्रनाथ टैगोर। तो प्रश्न संख्या जो चौदह है, गीतांजलि के जो लेखक हैं वो रविंद्रनाथ टैगोर है और इन्हें गीतांजलि के लिए ही साहित्य का नोबेल पुरस्कार उन्नीस सौ तेरह में मिला था। और रविंद्रनाथ टैगोर प्रथम भारतीय हैं जिन्हें नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। और रविंद्रनाथ टैगोर ने ही भारत का जो नेशनल एंथम है, राष्ट्रगान है, जन गण मन, उसको रविंद्रनाथ टैगोर ने ही लिखा है। रविंद्रनाथ टैगोर भारत और बांग्लादेश दोनों के राष्ट्रगानों के रचयिता है। प्रश्न संख्या पंद्रह है कि भारत के प्रथम शिक्षा मंत्री कौन थे? Who is the first H R D minister of India? Option A Abul Kalam Azad, option B Rabindranath Tagore, option C Rajendra Prasad और ऑप्शन डी विष्णु शर्मा। तो प्रश्न संख्या पंद्रह, भारत के प्रथम शिक्षा मंत्री जो थे अबुल कलाम आज़ाद थे। प्रश्न संख्या पंद्रह का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए अबुल कलाम आज़ाद। प्रश्न संख्या सोलह है, भारतीय प्रतीक पर उत्कीर्ण सत्यमेव जयते लिया गया है। ऑप्शन ए ऋग्वेद से, ऑप्शन बी भगवत गीता से, ऑप्शन सी मुंडको उपनिषद से और ऑप्शन डी मत्स्य पुराण से। तो प्रश्न संख्या जो सोलह है, भारतीय प्रतीक पर उत्कीर्ण, भारतीय जो चिन्ह है उस पर लिखा रहता है सत्यमेव जयते, ये लिया गया है मुंडको उपनिषद से। तो प्रश्न संख्या सोलह का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी मुंडको उपनिषद। प्रश्न संख्या सत्रह है कि क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा राज्य कौन सा है? क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा राज्य कौन सा है? ऑप्शन है Madhya Pradesh, option B Manipur, option C Mizoram और ऑप्शन डी राजस्थान।
तो प्रश्न संख्या सत्रह का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी राजस्थान। प्रश्न संख्या जो सत्रह है कि भारत का सबसे बड़ा क्षेत्रफल की दृष्टि से राज्य कौन है? तो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी राजस्थान, जिसकी राजधानी है जयपुर। राजस्थान एक मरुस्थलीय राज्य है। यहीं पर भारत का जो सबसे बड़ा मरुस्थल है वो स्थित है, जिसको हम लोग थार के नाम से जानते हैं। प्रश्न संख्या अठारह है कि भारत का सबसे बड़ा शहर कौन है? भारत का सबसे बड़ा शहर या सिटी कौन है? ऑप्शन है Mumbai, option B Chennai, option C Delhi और ऑप्शन डी हैदराबाद। तो प्रश्न संख्या जो अठारह है, भारत का सबसे बड़ा जो शहर है वो है मुंबई। मुंबई भारत की आर्थिक राजधानी भी कहलाती है। प्रश्न संख्या उन्नीस है, भारत का प्रवेश द्वार किस शहर को कहते हैं? गेटवे ऑफ इंडिया किस शहर को कहते हैं या गेटवे ऑफ इंडिया किस शहर में स्थित है? ऑप्शन ए मुंबई में, ऑप्शन बी चेन्नई में, ऑप्शन सी दिल्ली में और ऑप्शन डी हैदराबाद में। तो प्रश्न संख्या उन्नीस, भारत का प्रवेश द्वार मुंबई को कहा जाता है। गेटवे ऑफ इंडिया मुंबई को कहते हैं। प्रश्न संख्या बीस है कि दादा साहब फाल्के पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? ऑप्शन ए सिनेमा के क्षेत्र में, ऑप्शन बी खेल के क्षेत्र में, ऑप्शन सी शिक्षा के क्षेत्र में और ऑप्शन डी संगीत के क्षेत्र में। तो प्रश्न संख्या बीस है, दादा साहब फाल्के पुरस्कार जो दिया जाता है वो सिनेमा के क्षेत्र में दिया जाता है और भारतीय सिनेमा के जो जनक माने जाते हैं वो दादा साहब फाल्के ही माने जाते हैं। इनकी जीवनी काफ़ी इंटरेस्टिंग है, जिसको मैंने पढ़ा भी है। काफ़ी इम्पोर्ट इनकी जीवनी बहुत ही इंटरेस्टिंग है। ये अपनी पत्नी के गहने मतलब गिरवी रख करके जो फिल्म निर्माण के लिए सामग्री जरूरी होता है उसको वो अमेरिका से लेकर आए थे, या वहाँ पे भी फिल्म निर्माण के लिए कला सीखा था, मतलब अमेरिका, दादा साहब फाल्के ने। प्रश्न संख्या इक्कीस से भारत का नेपोलियन किसे कहा जाता है? भारत का नेपोलियन किसे कहा जाता है? ऑप्शन ए समुद्रगुप्त को, ऑप्शन बी चंद्रशेखर को, ऑप्शन सी चंद्रगुप्त मौर्य को और ऑप्शन डी हर्षवर्धन को। तो प्रश्न संख्या इक्कीस है, इस वीडियो का अंतिम प्रश्न है। प्रश्न है कि भारत का नेपोलियन किसे कहा जाता है? तो सही जवाब हो जाएगा इसका ऑप्शन है समुद्रगुप्त को। तो फ्रेंड्स ये था हमारा आज का वीडियो जो आधारित था बिहार पुलिस दो दो हज़ार चौबीस में जीडी के लिए परीक्षा होने वाली है, उसके लिए इम्पोर्टेंट सामान्य अध्ययन के मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन और उसके आंसर पे आधारित था हमारा आज का वीडियो, जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। यदि आप इस वीडियो को देखते हैं तो इस वीडियो से पाँच नंबर के क्वेश्चन जरूर पूछे जा सकते हैं। तो वीडियो को देखिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और यदि आप इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो please channel D S Gyan Drishti को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा दें, जिससे जो भी वीडियो बनाऊँ उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो thank you for listening and watching.